वेल्कम बाक पूस्ट्रीमर्ज आज मैं आप सब के लिए एक और कहानी लेकर आई हूँ और इस कहानी का शिर्षक है बोलने वाली गुफा बहुत पुरानी बात है एक जंगल में एक शेर था वो ना रोज शिकार करके ही खाता था आज का दिन उसके लिए अच्छा नहीं गया दुपैर हो गए थी उसके पेट में छोटे-छोटे चुहे कूदने लग गे थे अब उसको भूग तो बरी जोरकी लगी थी और वह ऐसी घूम रहा था जंगल में ढून रहा था अपना शिकार पर उसको वहां कुछ नहीं मिला ख वहार खड़े होके सोचता इस गुफा के अंदर अगर मैं गुज जाओ इसका मालिक तो जुरूर आएगा वो जब भी लोटेगा मैं उसका शिकार करके खा जाओंगा यह सोचकर वो शेर उस गुफा के अंदर जाके पैट गया शाम हुई कि सियर उस गुफा का मालिक था सियर आता है अब सियर अकलमन था उसने क्या कहा उसने देखा कि कुफा के अंदर पद्चे जा रहे हैं यानि कि पैरों के चाप उसके बाद फुटप्रिंट को पहचानता है अरे यह तो शेर के फुटप्रिंट और यह कहा जा रहा है यह गुफा के अंदर तो जारहे है पर गुफा के अंदर से बाहर नहीं आ रहे हैं तो वो थोरी दिर बाहर रुखता है और अपने साथ सोचता है कि यह पैर अंदर जा रहे हैं और शेर के हैं मतलब कि शे गुफा के अंदर बैठा है अब अगर मैं अंदर जाओंगा हो शिकार मेरा शिकार करके मुझे खा जाएगा अब मैं क्या को सियार को उसी समें एक आइडिया आता है और वो बोलता है ओ मेरी प्यारी गुफा तुमने मुझे आज अब आज नहीं लगाए क्या हो गया तुम ठीक तो हो अब यह सुनके शेर सोचता है कि शायद मैं अंदर बैठा माहूं इसलिए यह गुफा उसको अब आज नहीं लगा रही लोज लगाती होगी क्यों कि शेर तो पहली बार बैठा तो शेर अंदर से आवाज लगाता है ओ मेरी प्यारी सियार तुम आई बहुत अच्छा लगा तुम आज वापिस घर लोट आई अंदर आओ मेरी सियार मेरी मित अब जैसे ही शेर ने यह बोला पक्का हो गया कि अंदर शेर है और अगर वो अंदर जाएगा तो क्या होगा उसका शिकार करके शेर खा जाएगा उसको पर जाएगा इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमेशा कोई भी कार्य करने के पहले आपको सूचना चाहिए आप जहां पर भी हो जो भी हो आपके आसपास आपको अपने आसपास के वातावरन परियावरन से सत्तर के रहना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि आपके आसपास क्या हो रहा है इसलिए अपनी आखे और कान खुली रखे इसी के साथ यह कहानी है समाप्तूती पर मिलेंग के अगले व्लोग में धन्यवाद